Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मशरूम, जो बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएँगे। तो आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं हम। तो कुछ अनियन, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च ले लिए, चार पांच टमाटर ले लिए, देन कुछ मशरूम ले लिए मैंने यहाँ पर। तो यहाँ पे ऑयल के अंदर जीरा ऐड कर रहे हैं, इसको भून लेंगे। देन इसके अंदर सूखा धनिया ऐड कर रहे हैं। देन प्याज जो भी मैंने कट करके रखा था उसको भी फ्राई कर लेंगे। बस गोल्डन फ्राई करना है, जिससे प्याज का जो कच्चापन होता है वो निकल जाए। बस इतना ही भूनना है हमें। इसके अंदर कुछ सूखी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ मैं, इससे थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ पे अच्छे से भुन चुके हैं, तो मैं इसके अंदर टमाटर ऐड कर रही हूँ। देन टमाटर के अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे। आप देखिए हल्का सा सॉफ्ट होना स्टार्ट हो गए हैं। तो मैं कुछ काजू ऐड कर रही हूँ। काजू से थोड़ी सी सब्ज़ी में रिचनेस आ जाएगी, जिससे टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा। इसको अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। इसके अंदर धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं। देन हल्दी ऐड करेंगे इसके अंदर। एंड हाफ टेबल स्पून मैं रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। देन इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कसूरी मेथी ऐड करनी है। इसको अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मसाला पक चुका है। इसको ठंडा करके हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए ग्राइंड करने का अच्छा सा पेस्ट बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने मशरूम को कुछ इस तरह से कट कर लिया, अपने अकॉर्डिंग पीसेस कट कर सकते हो। तो यहाँ मैंने ऑयल ऐड कर लिया है। तो मशरूम को मैं फ्राई कर रही हूँ। आप इसको बिना फ्राई करे ही बना सकते थे। फ्राई से थोड़ा सा जो मशरूम का कच्चापन निकल जाता है। देन इसको अच्छे से भून लेंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसको पाँच से सात मिनट तक ही फ्राई करना है। तो ये पाँच से सात मिनट अच्छे से फ्राई हो चुकी है। देन इसको हम निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो यहाँ पर मैंने ऑयल डाल लिया। ऑयल के अंदर हमने जो पेस्ट रेडी किया था हमने वो ऐड कर दिए। तो इसको अच्छे से पका लेंगे जब तक ऑयल रिमूव ना होना स्टार्ट हो जाए। तो उसके अंदर मैंने यहाँ पे स्टेज पे मटर ऐड कर रही हूँ। तो देखिए मसाला पक चुका है, ऑयल साइड से रिमूव होना स्टार्ट हो गया है। देन कसूरी मेथी ऐड कर रही है, गरम मसाला हाफ टेबल स्पून। देन देगी लाल मिर्च ऐड करूँगी, जिससे कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। एक रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी बना रहे हैं तो एक कलर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, पका लेंगे। देन इसके अंदर हम यहाँ पे एक फ्रेश क्रीम ऐड कर रहे हैं। इस क्रीम से बहुत सब्ज़ी की जो ग्रेवी बनेगी बहुत टेस्टी बनने वाली है कि रेस्टोरेंट स्टाइल में बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो इसको आप ज़रूर से डालिएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देखिए कलर कितना ही अच्छा हो गया है। तो यहाँ पर मशरूम ऐड कर लेंगे। मशरूम को मसाले के साथ हमें पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पकाना है। इससे जो टेस्ट है मशरूम के अंदर अच्छे से आएगा। तो यहाँ पे हम वाटर ऐड कर रहे हैं। वाटर अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जैसे आपको ग्रेवी चाहिए आप रख सकते हैं।
तो यहाँ पे इसको ढक के पका लेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक चुकी है, आप देख सकते हैं। मतलब ज़्यादा बहुत लिक्विड भी नहीं बनी है, थोड़ी सी जो थिकनेस चाहिए सब्ज़ी में चाहिए थी वो है। यहाँ पे कोरिएंडर ऐड करेंगे, मैं देन थोड़ी सी यहाँ पे फ्रेश क्रीम फिर से ऐड कर रही हूँ। देन इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देखिएगा इस सब्ज़ी का कलर इतना टेस्टी है, लग रहा है देखने में, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और तो आइए हमारी सब्ज़ी हो चुकी है ऑलमोस्ट डन। यहाँ पर मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ।
तो ये लीजिए गाइस, हमारी गर्मा गर्म मटर मशरूम बनके बिल्कुल रेडी है। लग रही है ना देखने में बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में। मैं इसको यहाँ पर लच्छे पराठे के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसको नान या फिर तंदूर रोटी, आप जिसके साथ भी आपको उसको सर्व करना चाहे आप कर सकते हैं। आई होप आपको रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हमें कमेंट करके बताना कि आपको रेसिपी कैसे लगी। Thank you guys watching my video.